गुड मॉर्निंग बच्चों, आज हम आपके सामने लेके आए हैं नर्सिंग के कुछ इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन जो आपके करंट पे होने वाले जितने भी एग्जाम्स हैं नर्सिंग ऑफिसर्स के, उसके लिए बेस्ट रहेगा। और ये इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा, ठीक है। इजी वे में हम आपको समझाने की कोशिश करेंगे। तो हम क्वेश्चन वन पढ़ रहे हैं। Question number one, rate of metabolism on rest is known as option A calories, option B energy, option C BMR, option D catabolism. Rate of metabolism on rest मतलब रेस्टिंग के पीरियड में जब आपकी बॉडी में मेटाबॉलिज्म की जो प्रोसेस होती है, जो रेट होता है, उसको हम क्या बोलते हैं, ठीक है। तो बीएमआर बोलते हैं या कैटाबॉलिज्म बोलते हैं या एनर्जी बोलते हैं, कैलोरीज बोलते हैं। इसका करेक्ट आंसर बताइए। जी हाँ, इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा? ऑप्शन सी, बीएमआर रेट, ठीक है। बीएमआर रेट क्या होता है? बीएमआर रेट एक मेटाबॉलिज्म की प्रोसेस होती है। जब इंडिविजुअल रेस्टिंग पीरियड में होता है तो अगर वो मान लो किसी वार्म इन्वायरमेंट या गर्म इन्वायरमेंट में अगर होता है, ठीक है, तो उस समय जो उसकी बॉडी से मान लो कि फॉर एग्जांपल अगर वो बारह घंटे तक या एटलीस्ट कुछ खाता नहीं है, ठीक है, उस समय उस टाइम पर या उस कंडीशन पर अगर उसकी बॉडी से एनर्जी प्रोड्यूस होती है, ठीक है, किसके लिए? फॉर the lungs या हार्ट या नर्वस सिस्टम के लिए, उस कंडीशन पर जब जो एनर्जी प्रोड्यूस होती है बॉडी में, उसी को हम बोलते हैं बीएमआर रेट, ठीक है। रेस्टिंग कंडीशन पे इसको हम क्या बोलेंगे? रेस्टिंग कंडीशन पे। बीएमआर रेट का फॉर्मूला तो सबको पता होगा। नॉर्मली जो बीएमआर रेट होता है, BMR rate normal normal value male में कितना होता है? मेल में निकालने का जो फॉर्मूला होता है one KCL, one KCL per KG body weight, ठीक है, per KG body weight per hour, कितना? पर आवर, ठीक है। मेल में बीएमआर नॉर्मल वैल्यू मेल में कितना होता है? One KCL per KG body weight per hour, ठीक है। जितना जितना नॉर्मल क्या होगा उसका वेट होगा और पर आवर्स के अकॉर्डिंग उसका हम क्या निकालेंगे? बीएमआर रेट निकालते हैं। बात करें वहीं पे फीमेल्स का नॉर्मल वैल्यू जो फीमेल्स की होती है बीएमआर रेट फीमेल में कितना होगा? 0.9 केसीएल। उसको हम निकालते हैं वन केसीएल से 0.9 KCL per KG body weight per hour, per hour. ये फॉर्मूला होता है बीएमआर रेट निकालने का। चलिए ठीक है, नेक्स्ट वन अब क्वेश्चन हम देखेंगे, question number second.
Health is defined is a state of complete physical wellbeing, second option है mental wellbeing, option C social complete, या option D all of above. बताइए, health is defined as a state of complete, ये जो भी ऑप्शन है इसमें से इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? Option D all of above. क्या होगा इसका? क्योंकि डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग हेल्थ की जो डेफिनेशन दी गई थी सभी को मालूम होगा कि health defined state complete physical mental social wellbeing. ठीक है, इसमें एक वर्ड नहीं जुड़ा है, उसमें उसको हम क्या बोलेंगे? स्पिरिचुअल। स्पिरिचुअल, ठीक है, स्पिरिचुअल भी होता है। इसमें एक वर्ड क्या होता है? स्पिरिचुअल, जो कि अभी ऐड इसमें नहीं है। इसकी डेफिनेशन में एक वर्ड होता है spiritual and not merely the absence of disease. तो ये कंप्लीट डेफिनेशन, ये सारे पॉइंट होते हैं, इसलिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? All of above. Then इसके बाद हम देखेंगे question number third, a small nodule observe during eight week pregnancy, primary eight week pregnancy. ठीक है, क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर थर्ड देखिए, ध्यान से पढ़िएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। Small nodules observe during eight week of pregnancy on primary areola known as. ठीक है, बताया जा रहा है कि स्मॉल नोड्यूल्स जो ऑब्जर्व होते हैं ड्यूरिंग एट वीक प्रेगनेंसी में प्राइमरी एरियोला इस तो किसमें होगा? ठीक है, तो ये आपको देखना है। ऑप्शन हम देखेंगे इसमें, option A mask of pregnancy, option B Montgomery tuberculosis, option C tubercles, option A linea nigra. तो इसका करेक्ट ऑप्शन क्या होगा बताइए? जी हाँ, एट वीक प्रेगनेंसी में प्राइमरी एरियोला किस कंडीशन में दिखेगा? हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी मोंटगोमरीज ट्यूबरक्लोसिस। ठीक है, मास्क ऑफ प्रेगनेंसी तो सभी को मालूम है क्या होगा। एक बटरफ्लाई साइन होता है जो फेस में प्रेगनेंसी के टाइम पे, जिसको हम बोलते हैं नेक या माथे के ऊपर कोलाजमा, कोलाजमा प्रेजेंट होता है, उसको हम बोलते हैं मास्क ऑफ प्रेगनेंसी। ट्यूबरकल्स और लाइनिया निग्रा सभी को पता है। ब्लू या ब्लैक लाइन जो प्रेगनेंसी के बाद स्टमक के बीच में सिफाइसिस प्यूबिस से लेकर आपका जिफाइड प्रोसेस से लेकर सिम्फाइसिस प्यूबिस के एबव जो ब्लैक या ब्लू लाइन जो दिखती है वो क्या होता है आपका लीनिया नाइग्रा होता है। ठीक है, ड्यूरिंग प्रेगनेंसी। ठीक है, समझ में आया? तो ये आपका मोंटगोमरी ट्यूबरकुलोसिस में क्या सिम्टम देखने को मिलता है? प्राइमरी एरियोला। ठीक है, नेक्स्ट वन हम पढ़ेंगे question number fourth, name of birth control vaccine. इसमें से आपको बताना है कि ऐसी कौन सी वैक्सीन है जो बर्थ को कंट्रोल करे, जो कॉन्ट्रासेप्टिव मेथड से वैक्सीन वर्क करती है वो आपको इसमें बताना है। ठीक है, बताइए। Option A Depo Provera, option B copper T, option C Lippes loop, option D BCG. इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए? जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। करेक्ट आंसर क्या होगा इसका? ऑप्शन ए। ठीक है, name of birth control vaccine Depo Provera. Depo Provera कौन सी वैक्सीन होती है और किस तरह से वर्क करती है? तो आपने सुना होगा, एक नाम आप सुने होंगे डिम्पा। क्या होती है डिम्पा? D E M P A, इसी का दूसरा नाम होता है डी डिपोप्रोवेरा। ठीक है, डिपो मेथोप्रोजेस्ट्रॉन प्रोस्टेट एसिटेट। ठीक है, मेथोप्रोस्ट्रॉन एसिटेट, तो ये क्या होता है? ये डिम्पा, डिम्पा डिपोजिट करता है। ठीक है, डिपोज, तो ये इसका फुल फॉर्म होता है डिम्पा। एक इंजेक्टेबल वैक्सीन होती है जो थ्री मंथ के लिए दिए जा, थ्री मंथ के लिए इसका वर्क होता है। ठीक है, तो इसलिए इसको कौन सी वैक्सीन के नाम बोल, नाम बोला गया है? बर्थ कंट्रोल वैक्सीन बोला गया है। इसका नाम जो बताया गया क्या बोला गया है? बर्थ कंट्रोल वैक्सीन। समझ में आया? तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए। ठीक है, name of birth control vaccine. Next one question हम पढ़ेंगे, question number five. In an adult enema tube should be inserted inside the rectum up to. ठीक है, अप टू इसमें बोला गया है क्वेश्चन नंबर फाइव में, in an adult enema tube should be inserted inside the rectum up to. Option A है one to two inches, option B three to four inches, option C nine to ten inches, option D हमारा क्या लिखा था सेवन टू एट इंचेस। अब इसमें हमको बताना है कि जो एनिमा इंसर्ट किया जाता है एडल्ट में थ्रू, और सभी को मालूम है थ्रू द रेक्टम देते हैं। ठीक है, कितने इसकी जो हाइट होती है कितनी होती है देने की? फोर्टी फाइव सेंटीमीटर। सभी को मालूम होगा कितना देते हैं इसको हम, फोर्टी फाइव सेंटीमीटर। ठीक है, तो एडल्ट की बात है तो एडल्ट में कितने इंचेस हम इंसर्ट करेंगे? जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? थ्री टू फोर इंचेस। सभी को मालूम है इन्फेंट में कितना देते हैं, वन से, इन्फेंट की बात करें इन्फेंट में कितना है आपका one to one and half inches, one and half inches ये हम इन्फेंट में देते हैं। ठीक है, इन्फेंट में कितना देते हैं, कितने इंचेस देंगे हम? One and one half inches. और बात करें, ये इन्फेंट का हो गया। चाइल्ड की बात करें, चाइल्ड में देते हैं टू टू थ्री इंचेस। कितना देते हैं? टू टू थ्री इंचेस। और one and one one and half कितना देते हैं? इन्फेंट में देते हैं। और एडल्ट में कितना देंगे हम? Three to four inches. ये एनिमा देने का, इंसर्ट करने का क्या होता है आपका साइज होता है। Then इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर सिक्स पढ़ेंगे।
Test perform before administering imipramine, test perform before administering imipramine, ठीक है। इमिप्रामाइन ड्रग सभी को मालूम होगा किसके लिए देते हैं, ठीक है। तो इसमें हम ऑप्शन पढ़ेंगे, बताइएगा। तो हमारा ऑप्शन ए है heart rate, option B ECG, option C body temperature, option D respiration rate. कौन सा टेस्ट परफॉर्म करेंगे बिफोर एडमिनिस्ट्रिंग? जब इमिप्रामाइन ड्रग्स देंगे, प्रोवाइड करेंगे, तो इसमें से हम सबसे पहले क्या टेस्ट परफॉर्म करेंगे बताइए। इमिप्रामाइन क्या होती है? एक एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स होती है, एंटी डिप्रेसेंटिव ड्रग्स होती है, ठीक है। साइकेट्रिक डिसीज होती है ये, सॉरी साइकेट्रिक ड्रग्स होती है। साइकेट्रिक डिसीज में दी जाने वाली ड्रग्स होती है, जैसे डिप्रेशन की कंडीशन में अगर किसी को डिप्रेशन किसी भी पेशेंट को अगर है तो उस कंडीशन में ये ड्रग्स दी जाती है, ठीक है। इसका दूसरा नाम, ये किस ग्रुप की ड्रग्स होती है? टीसीए ग्रुप्स की, ठीक है, ट्राईसाइक्लिक इन ग्रुप की होती है, ठीक है, टीसीए ग्रुप की ये ड्रग्स होती है। और किस कंडीशन, जब इसको हम देते हैं तो क्या कंडीशन देखना चाहिए, किसके पहले हमको टेस्ट कराना है, तो इसका सही ऑप्शन बताइए क्या होगा? ऑप्शन बी, जी हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ईसीजी, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी। क्यों कराना है इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी? क्योंकि ये वैक्सीन, ये ड्रग्स देने से क्या होता है, कार्डियक अरिथमियास की कंडीशन क्रिएट होती है, ठीक है। Tricyclic anti depressant drugs groups की ये ड्रग्स होती है आपकी, किस ग्रुप की होती है? टीसीए ग्रुप की ये ड्रग्स होती है इमिप्रामाइन। इसका फुल फॉर्म होता है ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट ड्रग्स। समझ में आया, ठीक है। और ये ड्रग्स देने से क्या प्रॉब्लम होती है? कार्डियक अरिथमियास की कंडीशन आती है। कार्डियक अरिथमियास की कंडीशन होने से क्या होगा, हार्ट में प्रॉब्लम आएगी। इसलिए सबसे पहले इसको देने से पहले हमको देखना है, ईसीजी करना है, इलेक्ट्रोकार्डियोग्राफी देखना है, ठीक है। अगर कोई पर्सन मान लो ओल्ड एज का है तो भी उस कंडीशन में उसको इमिप्रामाइन ड्रग्स नहीं देंगे, ठीक है। ये सारी प्रॉब्लम वहां पे क्रिएट होंगी। समझ में आया? तो क्वेश्चन नेक्स्ट वन हम पढ़ेंगे अब क्वेश्चन नंबर, तो इसका करेक्ट आंसर पता चला क्या है, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपका? ईसीजी। नेक्स्ट क्वेश्चन हम पढ़ेंगे question number seven. According IMNCI which colour code suggest referral? According IMNCI, ठीक है, आईएमएनसीआई का फुल फॉर्म क्या होगा बताइए। सबसे पहले आईएमएनसीआई क्या होता है ये बताइए। हाँ ठीक है, आईएमएनसीआई क्या होता है? इंटीग्रेटेड, क्या होता है? इंटी integrated management of neonatal, integrated management of neonatal childhood illness, childhood childhood illness, ठीक है, ये इसका क्या है, फुल फॉर्म है, integrated management of neonatal childhood illness. ये कब लॉन्च किया गया? तो सितंबर 2016 में। कब लॉन्च किया गया? सितंबर 2016 में ये क्या किया गया था, लॉन्च किया गया था। ठीक है, किसके लिए लॉन्च किया गया था? नियोनेटल जो चाइल्ड, इसमें कितने एज ग्रुप के बच्चे आते हैं? तो जीरो टू टू मंथ, या मान के चलिए कि जीरो टू से लेके फाइव ईयर तक के बच्चे, या टू मंथ से लेके फाइव ईयर, फाइव ईयर के जो चिल्ड्रंस हैं वो बच्चे इसके अंडर में आते थे। इसमें क्या किया गया था, जो सेंट्रल्स जो हॉस्पिटल थे और या डीएचएस जो सीजीएचएस हॉस्पिटल और जो डीएचएस हॉस्पिटल थे वो सभी शामिल होके क्या कर, इनका मेन लक्ष्य जो था इस इसको चलाने का, इसका मेन लक्ष्य था कि जो नियोनेट होते हैं उनमें जो इलनेस होता है उसको दूर करना है। जो बीमारी की कंडीशन क्रिएट होती है, किस वजह से बच्चों में बीमारी की कंडीशन क्रिएट होती है, उसको क्या करना है, हमको दूर करना था। इसका, इसको चलाने के, इस प्रोग्राम को चलाने का मेन लक्ष्य था, मेन उद्देश्य था। ठीक है, तो हम अपने क्वेश्चन को देखेंगे। अकॉर्डिंग एमएनसीआई जो कलर कोड सजेस्ट किया जाता था रेफरल के लिए, तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी होगा। क्या होगा? ऑप्शन सी, पिंक कलर। ठीक है, क्योंकि ग्रीन, येलो, रेड ये सब येलो कलर तो हॉस्पिटल के लिए यूज होता है, ग्रीन कलर आपका कहाँ पे यूज होता है, होम के लिए यूज होता है, और रेफरल सिस्टम के लिए हमेशा कौन सा कलर कोड यूज किया जाता है, पिंक कलर यूज किया जाता है। ठीक है, समझ में आया? तो हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ेंगे, Question number eight, lightning take place which week? Lightning take place which week? Lightning कौन सी वीक में, अब मतलब कोई भी अगर लाइटनिंग का मतलब तो पता है ना कि अगर कोई भी प्रेग्नेंट, मतलब लेडी अगर प्रेग्नेंट है तो उस टाइम पे जो लाइटनिंग की कंडीशन होती है वो किस वीक में आती है। तो सबसे पहले हम ऑप्शन पढ़ते हैं। Option A thirty six week, option B thirty four week, option C thirty week, option D thirty two weeks. तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए? हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? थर्टी सिक्स वीक। ठीक है, इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए थर्टी सिक्स वीक। देखिए इसमें क्या होता है कि थर्टी इस स्टेज में ड्यूरिंग लेबर के टाइम पे जो प्रेग्नेंट लेती होती है, मान लीजिए कि अगर फर्स्ट बार कोई लेडी अगर प्रेग्नेंट हुई है तो उसका जो जेस्टेशन पीरियड होगा वो कितने का हो सकता है, थर्टी एट वीक का। मान उसको हम बोलते हैं प्रीमी ग्रेविडा। क्या बोल सकते हैं उसको हम? प्रीमी ग्रेविडा। अगर कोई लेडी फर्स्ट टाइम अगर प्रेग्नेंट हुई है तो उसका जो लाइटनिंग की प्रोसेस है वो कितने वीक तक जा सकती है, थर्टी एट वीक जेस्टेशन जा सकती है ड्यूरिंग डिलीवरी तक। ठीक है, thirty week, thirty eight week gestation. लेकिन कोई भी लेडी अगर मान लो मल्टी पैरा है, मतलब अगर एक से ज़्यादा अगर उसकी प्रेगनेंसी, मान लो सेकंड प्रेगनेंसी है उसकी, तो उसका जो लाइटनिंग जाएगा वो कितने वीक तक जाएगा आपका, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा, थर्टी सिक्स वीक तक जाएगा। ठीक है, ड्यूरिंग डिलीवरी तक। समझ में आया? अब पढ़ेंगे next question, question number Nine. Mid day meal programme launched, mid day meal programme launch. अब देखिए मिड डे मील प्रोग्राम क्या होता है ये सबसे पहले तो आपको जानना होगा। तो मिड डे मील प्रोग्राम कब लॉन्च किया गया था? तो ऑप्शन हम पढ़ेंगे। ऑप्शन ए है 1961, option B 1962, option C 1954, option D 1995। Mid day meal programme कब लॉन्च किया गया? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए? ऑप्शन ए, ठीक है। हाँ, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? यह एक स्कूल लंच प्रोग्राम होता है, ठीक है। मिड डे मील प्रोग्राम क्या होता है? एक स्कूल लंच प्रोग्राम होता है और इस प्रोग्राम के अंडर में बच्चों का सबसे स्पेसिफिक रूप से इसका एम क्या था चलाने का कि बच्चों का जो अटेंडेंस था वो भी मेंटेन हो सके स्कूल्स में और बच्चों का जो हेल्थ है वो भी इम्प्रूव हो सके, ठीक है। जो पुअर फैमिली से बिलोंग करने वाले बच्चे होते थे स्पेसिफिक, उनको देखकर ये चीज़ें चलाई गई थी मिड डे मील प्रोग्राम, ठीक है। तो इस कब चलाया गया था? 1961 में। समझ में आया? नेक्स्ट क्वेश्चन हम पढ़ेंगे, Mid day meal scheme launch. देखिए ये ये उसी से मिलता जुलता क्वेश्चन है, लेकिन अभी हमने पढ़ा मिड डे मील प्रोग्राम। क्या पढ़ा अभी? मिड डे मील प्रोग्राम। लेकिन ये क्वेश्चन हमारा क्या है? Mid day meal scheme. देखिए दोनों में डिफ्रेंसिएशन है। फर्स्ट वाला क्वेश्चन क्या था आपका? प्रोग्राम है, लेकिन अभी जो हम पढ़ रहे हैं वो क्या है आपका? मिड डे मील स्कीम है। तो मिड डे मील जो स्कीम है वो कब लॉन्च की गई थी? तो ऑप्शन हम पढ़ेंगे, option A 1995, option B 1962, option C 1985, option D 1969। तो इसका करेक्ट आंसर क्या होगा बताइए? हाँ, मिड डे मील स्कीम कब लॉन्च की गई थी? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? 1995। समझ में आया? इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? 1995, ठीक है, 1995। समझ में आया? ठीक है, चलिए ठीक है, ठीक है बच्चों, इतने ये क्वेश्चन समझ में आए। नेक्स्ट हम सेशन में आप आपको इससे भी और ज़्यादा कंटेंट लेके आएंगे और, और ही इजीली वे जो ट्रिक रहेगा हम हमारा समझाने का वो और इजी रहेगा, ताकि आपको इजीली क्वेश्चन समझ में आ सके, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हम नेक्स्ट सेशन में लेके आएंगे और इससे भी ज़्यादा स्ट्रेंथ रहेगी उसकी, ठीक है। Thank you.